नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम वर्ग दो के गणित के पाठ गुना की चर्चा करेंगे। इसके अंतर्गत हम लोग गुना की अवधारणा सीखेंगे। पिछली कक्षा में हमने गुना की शुरुआत की थी और इसके बारे में कुछ समूह के बारे में जाना था। आज हम उसी चर्चा को आगे बढ़ाएँगे। पिछले दिनों रानी के घर उसके नाना, नानी, मामा, मामी ये आए और सभी ने रानी को चॉकलेट दिए। नाना ने दिए दो चॉकलेट, नानी ने दिए दो चॉकलेट, मामा ने दिए दो चॉकलेट और मामी ने भी दिए दो चॉकलेट। तो कितने चॉकलेट हो गए? दो चॉकलेट, फिर दो चॉकलेट, फिर दो चॉकलेट, फिर दो चॉकलेट। कितने हो गए? आठ चॉकलेट हुए। तो कितने लोगों ने दो दो चॉकलेट दिए रानी को? कितने लोग थे? कितने लोग थे? नाना थे, नानी थी, मामा थे, मामी थी, यानी ये चार लोग थे। और चार लोगों ने दो दो चॉकलेट दिए रानी को। तो ये दो दो चॉकलेट के कितने समूह हो गए? चार समूह हो गए। और ये हो गए कितने? आठ। इसको हम लोग लिख कैसे सकते हैं? कैसे लिख सकते हैं? आ, देखते हैं थोड़ा कैसे लिख सकते हैं। दो चॉकलेट दिए नाना ने, दो दिए नानी ने, दो दिए मामा ने और दो दिए मामी ने। कितने हो गए ये? आठ। तो ये जो दो हैं ये कितने बार आए? चार बार। चार बार दो आए, है ना? चार बार दो। इसी को हम इस बा, बार को हम यहां ये गुना कहते हैं और गुना का चिन्ह ये है, तो इसे हम आठ लिखेंगे। चार बार दो आए या दो जोड़े गए तो हो गए आठ। इसी को हम थोड़ा और चित्रों की सहायता से समझते हैं।
ये आइसक्रीम कितने हैं? आइसक्रीम के जो समूह है, दो आइसक्रीम है। और ये कितने हैं? ये भी दो आइसक्रीम है। तो ये कितने हो गए? दो आइसक्रीम और दो आइसक्रीम, चार आइसक्रीम। तो यहां हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं ना, आ, दो बार दो, दो बार दो। अच्छा चलिए फिर से लिखते हैं, आ, दो बार दो, अर्थात आ, फिर से यहां लिख रहे हैं दो गुना दो, दो बार दो को, ये बार को हम लिखते हैं गुना से के चिन्ह से, तो ये हो गए चार। अब फिर एक दूसरा उदाहरण लेते हैं। यहां दो आइसक्रीम है और फिर यहां दो आइसक्रीम है और फिर यहां दो आइसक्रीम है। कितने हो गए ये? दो जोड़ दो जोड़ दो, ये छह आइसक्रीम हो गए। अर्थात ये दो कितनी बार आए? तीन बार। तीन बार दो अर्थात तीन गुना दो। तो ये बार बार जो जोड़ने की प्रक्रिया है इसी को हम कहते हैं गुना। तो तीन बार दो आए अर्थात तीन गुना दो बराबर कितने हो गए? छह। एक और उदाहरण लेते हैं। यहां फिर आइसक्रीम के समूह हैं, ये पहला समूह, ये दूसरा, ये तीसरा और चौथा। चौथा ये तो दो दो के हैं, दो आइसक्रीम जोड़ दो आइसक्रीम जोड़ दो आइसक्रीम जोड़ दो आइसक्रीम, तो ये कितने हो गए? आठ। तो दो कितने बार आए? ये चार बार दो आए, यानी चार गुना दो, तो ये हो गए आठ। इस तरह हम देखते हैं कि गुना वास्तव में क्या है, बार बार जोड़ की प्रक्रिया है। आप देख रहे हैं ना, बार बार जोड़ने में बड़ा परेशानी हो रहा है, इसलिए हम इसे इस गुना के चिन्ह से हमने लिखा चार गुना दो बराबर आठ। यहां हम देख रहे हैं अंगूर के गुच्छे हैं। कितने अंगूर हैं एक गुच्छे में? चार अंगूर। और गुच्छे कितने हैं? दो। तो चार अंगूर और चार अंगूर कितने हुए? आठ अंगूर। अर्थात दो गुना चार बराबर आठ। अब दूसरा चित्र हम देख रहे हैं, ये सांपों का चित्र है और ये कितने कितने समूह में है? दो दो सांपों के समूह है। तो दो सांप, दो सांप, दो सांप और दो सांप, कितने हो गए? आठ। तो हम इसे कैसे लिखेंगे? चार गुना दो बराबर आठ।
इसी तरह से अगला सवाल लड्डुओं का है, इसे आप खुद से बनाएं। आइए कुछ और उदाहरण हम देखते हैं। तीन जोड़ तीन जोड़ तीन जोड़ तीन, तो ये तीन कितने बार आए? चार बार। ये तो चार बार तीन आए, अर्थात चार गुना तीन कितने हो गए? बारह। आप यहां भी देखिए, तीन जोड़ तीन जोड़ तीन जोड़ तीन, तीन और तीन छह और तीन नौ और तीन बारह, अर्थात चार बार तीन हो गए बारह, यानी चार गुना तीन हो गए बारह। अब दूसरा उदाहरण देख रहे हैं, सात जोड़ सात जोड़ सात कितने हो गए? सात और सात चौदह और सात इक्कीस, तो ये हो गए कितने? इक्कीस। ये कितने थे? सात थे। कितनी बार आए थे? तीन। तो हम इसी को इस तरह से लिख सकते हैं, तीन गुना सात बराबर इक्कीस। अब ये, ये तीसरा वाला उदाहरण देख रहे हैं, यहां छह जोड़ छह जोड़ छह जोड़ छह जोड़ छह, छह कितनी बार आए हैं? पांच बार। तो छह और छह बारह और छह अठारह और छह चौबीस और छह तीस। तो ये छह जो पांच बार आए तो कितने हो गए? तीस। और इसे हम कैसे लिखेंगे? पांच बार आए छह, यानी पांच गुना छह। ये जो बार रहता है ना, हम लोग शब्द में बोल रहे हैं बार, पांच बार छह, इसी का हमारा गणितीय नाम है गुना, और इसका चिन्ह ये है, ये गुना का चिन्ह है। तो आप कंफ्यूज नहीं होइए, जोड़ का चिन्ह हमारा ऐसे होता है, ये एक सीधी लकीर और एक ऐसे, और लेकिन गुना का चिन्ह कैसे होता है? एक ये तिरछा, एक दूसरा तिरछा। तो हमें इन दोनों चिन्हों में भी ध्यान रखना है लिखते समय। अब हम कुछ दूसरे उदाहरण लेते हैं। पिछला जो उदाहरण हमने दिया था उससे ये थोड़ी उल्टी प्रक्रिया है। पांच गुना तीन, इसका क्या अर्थ है? पांच को तीन को पांच बार जोड़ना, पांच गुना तीन, तो तीन कितने बार है? पांच बार है। तो यहां तीन जोड़ तीन जोड़ तीन जोड़ तीन, कितने हो गए ये? पंद्रह। इसे आप जोड़ के भी देख लीजिए, ये आएंगे पंद्रह। फिर है सात गुना तीन, अर्थात हमने पहले भी जाना था कि गुना क्या होता है? बार। सात बार तीन, है? तो ये तीन कितने बार हो गए? एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, और ये सात। तो तीन आ गए हमारे सात बार। तो हम इसे जोड़ के देखते हैं, तीन जोड़ तीन छह और तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह और तीन इक्कीस। तो ये हो गए हमारे इक्कीस, अर्थात सात बार तीन हो गए इक्कीस। ठीक इसी तरह से हम पांच गुना चार भी करेंगे, अर्थात पांच बार आए हैं चार। चार कितनी बार आए? पांच बार। एक, दो, तीन, चार, पांच। तो फिर से हम देखते हैं, पांच गुना चार का अर्थ हो गया चार आए हैं पांच बार, या पांच बार चार आए हैं। तो इसे हम जोड़ते हैं तो ये हमारे आ जाएंगे कितने? बीस। इसे आप खुद से जोड़ के भी आ, देख सकते हैं। तो ये आ गए बीस। तो आज की कक्षा में हमने Guna ki avdharna को स्पष्ट किया। मुझे आशा है कि आप अच्छी तरह से इसे समझ गए होंगे। आपकी पुस्तक में जितने भी एक्सरसाइज दिए हुए हैं इससे संबंधित सभी को आप बनाएं। धन्यवाद।